हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज हमने बनाया है radha rani के लिए लोहड़ी स्पेशल ये सूट सलवार। तो अगर आप भी अपनी radha rani के लिए सूट सलवार बनाना चाहते हैं तो वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा। तो चलिए सूट सलवार हम radha rani के लिए बना लेते हैं। सूट सलवार बनाने के लिए पहले हम यहाँ पर सूट का ड्राफ्ट कट करेंगे। इसको आप न्यूज़पेपर या किसी भी पेपर से कट कर सकते हैं। ये देखिए, और जो ये सूट का जो ड्राफ्ट है ना, ये सेम ड्राफ्ट से ही कृष्णा जी के लिए भी हम कुर्ती बनाएंगे। मतलब जैसे जो पंजाबी में जो पहनाते हैं उनको क्या बोलते हैं, मतलब मुझे आइडिया नहीं है उस चीज़ का, पर उनके लिए भी सेम सेम ड्राफ्ट से ही हम कट करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमें यहाँ पर सूट की लंबाई रखनी है वो हम रखेंगे साढ़े पाँच इंच। ये रेडी होने के बाद सवा पाँच इंच, सवा सवा पाँच से पाँच इंच के लगभग ही रह जाएगा। अब हम यहाँ पर लगाएंगे गले का निशान। ये देखिए, जो हमें गले की चौड़ाई रखनी है वो रखनी है हमें हाफ इंच। लंबाई गले की हमें पौना इंच रखनी है। ये देखिए, एक इंच से जस्ट दो पॉइंट कम। आप अगर इसको इस तरीके से मेज़र करना चाहते हैं तो पहले आप इसको यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से सीधा नाप लगा लें और बाद में इसमें यहाँ पर इस तरीके से गोलाई डाल दें। अब जो यहाँ पर गले से कंधे के बीच की जो चौड़ाई है वो हम यहाँ पर एक इंच लेंगे, क्योंकि ये सिलाई में इधर से भी दबेगा और इधर से भी दबेगा। टोटल यहाँ पर हमारे पास आधा इंच ही बचेगा। अब लेना है हमें यहाँ पर आर्म होल का जो नाप रहता है ना, कंधे का नाप, वो हमें पौने दो इंच लेना है। ये देखिए, ये देखिए पौने दो इंच पर हमने मार्क किया। इसको हम इस तरीके से सीधा मार्क कर लेंगे और इसमें हम यहाँ पर गोलाई डाल देंगे। अब जो हमें यहाँ पर चेस्ट का नाप रखना है वो हमें सवा दो इंच रखना है। ये देखिए, जो कमर का नाप रखना है वो हमें दो इंच रखना है और नीचे फिर से हमें सवा दो इंच रखना है। अब इसको हमें यहाँ पर इस तरीके से मिला देना है। और जो अब हमारे पास ये पल्ले का जो नाप बचा है ना वो दो इंच बचा है। इनको हमें इस तरीके से सीधा ही रखना है। दो इंच से भी कम ही है ये।
ये देखिए, ये हमने यहाँ पर ग्राफ बना लिया है। गले की जो लंबाई है वो हमने यहाँ पर पौने दो इंच रखी है, एक इंच यहाँ पर हमने कंधे का नाप रखा है, ये हमने पौने दो इंच रखा है जो आर्म होल है यहाँ से, ये सवा दो इंच है और ये यहाँ पर दो इंच है, ये भी सवा दो इंच है और बाकी ये हमारे पल्ले बच जाएंगे। पल्ले आप चाहे तो गोल कट कर सकते हैं, चाहे आप ऐसा ही कट कर सकते हैं। अब हमें सिंपल इसको इस तरीके से कट कर लेना है और इसको कट करने के बाद आप यहाँ से इसको सेम हमें कपड़े पर रखना है। ये देखिए, जिस कपड़े से भी आप बनाना चाहते हैं सेम इसको आप उस कपड़े पर इस तरीके से रखिए। कपड़े को आप इस तरीके से फोल्ड कीजिएगा कि इसके कंधे ऊपर से ना कटें। जैसे देखिए ये कपड़ा है, इसको ना हमें इस तरीके से डबल करना है। ये जिधर की, ये देखिए जिधर की साइड से फोल्ड वाला एरिया है ना, यहाँ पर आप कंधे रखिएगा, नहीं तो कंधों में कट आएगा। ये देखिए इस तरीके से रखकर आप इसको मेज़र कर लीजिए। तो यहाँ पर ये इस तरह के आप दो पीस कट कर लीजिए। ये देखिए मैं इसको वेलवेट से बना रही हूँ क्योंकि अभी ठंडी का टाइम है, तो हम वेलवेट की ड्रेस रेडी करेंगे। ये देखिए ये मैंने सेम मेजरमेंट से कट किया है। बैक वाला जो साइड है हमारा उसमें से मैंने इसको सेंटर से कट कर दिया है। अब हमें इसको कुछ नहीं करना है, जस्ट इस कपड़े के ऊपर रखना है। ये देखिए जो हमारी सीधी साइड है वो हमें अंदर रखनी है और जो उल्टी साइड है वो हमें ऊपर रखनी है। अब बस आप इसको पहले पिन से थोड़ा सा सेट कर लें और सेट करने के बाद बस हमें यहाँ पर इस तरीके से गले के चारों साइड सिलाई लगानी है। बाकी हमें इसमें और कहीं पर भी सिलाई नहीं लगानी है, गले के चारों साइड हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए मैंने इसमें यहाँ पर इसको पिन लगाकर सिक्योर कर लिया है ताकि ये हिले ना। अब हमें बस इसके गले के चारों साइड सिलाई लगानी है और साथ में जो ये इधर की साइड से लंबाई है आप इधर इसमें सिलाई भी लगा सकते हैं, अगर नहीं भी लगाएंगे तो कोई इशू नहीं है। बस आप इसके गले के चारों साइड हमें इसको सिलाई लगाना है। ये देखिए हमने इसके गले के चारों साइड सिलाई लगा ली है, साथ में हल्के हल्के से कट्स भी लगा दिए हैं। ये वेलवेट है, वेलवेट के ऊपर इतना ईजिली मतलब मशीन चलता नहीं है। अगर आप स्टार्टिंग में बनाएं तो आप कोशिश करें कि नॉर्मल कपड़े से बनाएं, वेलवेट से ना बनाएं, क्योंकि वेलवेट कंट्रोल में नहीं आता, बड़ा मुश्किल रहता है वेलवेट को कंट्रोल करना। अब इसको हम यहाँ से भी ये वाला भी कट कर लेंगे क्योंकि ये हमने कट नहीं किया है। ये हमने नीचे से अस्तर को भी कट कर लिया है और अब इसको हम यहाँ पर इस तरीके से सीधा कर लेंगे।
सबसे पहले आप इसको यहाँ पर सीधा करते ही, ये देखिए सीधा करने के बाद सीधा करने के बाद आप इसको यहाँ पर इस तरीके से रख के यहाँ पर एक सिलाई लगा दें ताकि ये यहाँ पर कंट्रोल में रहे। और आप इसको गले के ऊपर भी सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए पहले यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करें। ये देखिए यहाँ से जो इसका ये पिछले वाला पल्ला रहता है ना, यहाँ से गले पर जो गले का सेंटर है, इधर इधर नहीं, यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करें और यहाँ से सिलाई लगाते लगाते गले के चारों साइड सिलाई लगा लें और फिर इसी तरीके से यहाँ पर भी सिलाई लगा लें। ये देखिए, जिससे क्या रहेगा, अस्तर बिल्कुल भी हिलेगा डुलेगा नहीं। फिर आप इसको आराम से यहाँ से बाद में कट करें, पहले यहाँ से कट नहीं करना है, पहले हमें यहाँ से इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए यहाँ पर हमने ये सिलाई लगा ली है। सीधा करने के बाद गले के चारों साइड सिलाई लगा दी है। उल्टी साइड से ये कुछ आपको ऐसा नजर आएगा। वैसे तो हम वेलवेट है, इसको सिंगल भी बना सकते हैं, लेकिन सिंगल बनाने में ज़्यादा प्रॉब्लम है, इसलिए हमने इसमें नीचे अस्तर लगाया। अब इसको हम यहाँ पर साइड रखेंगे, बाजू हम कट कर लेंगे। ये देखिए पेपर को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। इसकी चौड़ाई हमें यहाँ से डबल में, ये देखिए डबल में, डबल में हमने यहाँ पर तीन इंच रखी है चौड़ाई। अगर इसको हम सिंगल नापेंगे तो ये छः इंच है। और इसकी लंबाई हमें यहाँ पर, बाजू की लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो, ढाई रख सकते हो, तीन रख सकते हो या साढ़े तीन रख सकते हो। मैं यहाँ पर तीन इंच रख रही हूँ। तैयार होने के बाद ये ढाई इंच रेडी रह जाएगा। ये देखिए, और जो यहाँ से हम बाजू की जो आगे की साइड से जो चौड़ाई रखेंगे वो हम दो इंच पर कट करेंगे। सिलाई हम डेढ़ से एक इंच, मतलब एक पॉइंट ऊपर कट वो सिलाई लगाएंगे, क्योंकि आगे से हमें इसको थोड़ा सा चौड़ा रखना है। डेढ़ पर भी आराम से हम लगा लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, क्योंकि आगे की साइड से ना हमें थोड़ा सा यहाँ से लूज रखना है ताकि उनके हाथ में आराम से आ सके। तो ये देखिए डेढ़ इंच से यहाँ तक ये हमने यहाँ पर डेढ़ इंच पर मार्क किया है। डेढ़ इंच से इस तरीके से हम इस कॉर्नर तक मिला देंगे इसको। अब इसको हम यहाँ पर, मैं तो जस्ट ऐसे ही आइडिया से ही कट कर रही हूँ, क्योंकि ये देखिए आप इसको नाप से भी कट कर सकते हैं। यहाँ में एक इंच का पूरा नाप होना चाहिए इस कॉर्नर से इस कॉर्नर पर। ये देखिए मैं तो जस्ट इसको ऐसे आइडिया से ही कट कर देती हूँ। अभी इसको हमें यहाँ पर ये देखिए, ये हमारी बाजू आ जाएगी इस तरीके से। अब इसको हमें इस तरीके से ही रखकर कपड़े को कट कर लेना है। बाजू हमें सिंगल ही कट करनी है, बाजू में हमें कोई कपड़ा नहीं लगाना है नीचे अस्तर का, क्योंकि उसमें हमने अस्तर गले की वजह से लगाया, क्योंकि गले में अगर हम पाइपिंग कट करके लगाएंगे तो ज़्यादा डिफिकल्ट रहेगा, तो अस्तर लगाना ईजी था। अब इसको रखकर हम इसी तरीके से दो बाजू कट कर लेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पर दोनों बाजू कट कर ली है। अब हमें यहाँ पर इसमें इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है दोनों बाजू में, इधर वाली में भी और यहाँ पर भी, दोनों बाजू में। फिर इसको हमें, ये देखिए, इसको हमें सीधी साइड से रखना है। सीधी साइड से हम ऐसे रखेंगे, यहाँ से इसको हम पहले कट कर लेंगे अस्तर को, और जो इसका सीधी साइड है ये भी हमें अंदर की साइड रखना है और यहाँ पर सेंटर पर मार्क करके उसके बाद इसको हम यहाँ पर इस तरीके से ये देखिए सिल, सिलाई लगाते हुए चले जाएंगे। पहले हम सेंटर पर सिलाई लगाएंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए दोनों बाजू में आगे सिलाई लगाकर यहाँ पर सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए, सिलाई लगाने के बाद अब इसका लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। हमने यहाँ पर इसको सिलाई लगा दी है। अब इसको ना हमें यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखिए, इसको हमें इस तरीके से फोल्ड करना है और जहाँ पर ये हमने पल्ले छोड़े हैं यहाँ से हमें इसमें इस तरीके से पूरे में सिलाई लगा देनी है। आप यहाँ से सिलाई शुरू करके यहाँ तक लेकर आए, ये नीचे पल्ले हमें ऐसे ही छोड़ने हैं, बस यहाँ तक हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है दोनों साइड। ये देखिए, हमने यहाँ पर इसमें ये दोनों साइड सिलाई लगा ली है और इसका लुक कुछ यहाँ पर इस तरीके से है। अब हमें इसमें यहाँ पर ये देखिए, जो हमने ये सिलाई लगाई है ना, ये यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ना ये गैप रखते हुए लगाई है। अब इसको हमें यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड करना है और इसमें सिलाई लगा देनी है। ये हमें यहाँ से लगानी शुरू करनी है और ऐसे लगाते हुए यहाँ तक जाना है। इसको हमें यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड कर देना है। वेलवेट है, डबल फोल्ड तो नहीं होगी क्योंकि नीचे इसमें अस्तर भी है। अगर आप इसको डबल फोल्ड कर सकते हो तो डबल फोल्ड कर दीजिए, नहीं तो सिंगल फोल्ड में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस हमें इसके ये चारों साइड से जो इसके पल्ले हैं ना, इनको हमें यहाँ पर फोल्ड करना है। इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं और मशीन चल सकती है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो चलिए सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पर इसमें इसके पल्ले मैंने फोल्ड भी कर लिए हैं और नीचे ना मैंने यहाँ पर एक ये बहुत ही प्यारी सी येलो कलर की लेस भी लगा दी है, ताकि क्योंकि हम इसके ऊपर नीचे येलो सलवार बनाने वाले हैं तो कंट्रास्ट में मैंने यहाँ पर इसको ऐसे बना दिया है। ये देखिए, ये जो सूट है ना हमने थोड़ा सा लूज़ ही रखा है। अगर आपको ज़्यादा लूज़ लगे तो आपको इसमें बस कुछ भी कटिंग वगैरह कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसमें ना यहाँ पर अंदर की साइड इस तरीके से सिलाई लगा दें। लूज़ हमने इसलिए रखा है क्योंकि radha rani के हाथ दूर दूर हैं, अगर हमने इसको फिट कर दिया तो ये उनको बिल्कुल भी अच्छे से फिटिंग नहीं आएगा। अब बचा है इसका यहाँ पर ये बैक वाला ये साइड, बाकी तो ये पूरा रेडी हो गया है। तो अब हमें क्या करना है, ये देखिए मैंने ये अस्तर फैब्रिक की पट्टी कट कर ली है क्योंकि मेरी मशीन थोड़ी सी ज़्यादा हैवी कपड़े के ऊपर चलती नहीं है। इसको हमें यहाँ पर इस तरीके से, ये दो इंच चौड़ी है, दो इंच चौड़ी है और छः इंच मैंने इसकी लंबाई ली है। इसको हमें इस तरीके से डबल फोल्ड करना है। डबल फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा ऊपर छोड़ते हुए ये देखिए यहाँ से इसको हमें इस तरीके से रखना है और इसके ऊपर सीधी मशीन चला देनी है। मशीन चलाने के बाद ये हमें यहाँ पर इस तरीके से अंदर की साइड ऐसे फोल्ड कर देना है ताकि इसके ऊपर हम यहाँ पर वेलक्रो टिच बटन या जो भी कुछ लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। तो दोनों साइड हमें ऐसे ही लगाना है, इस पर भी और इस पर भी। ये देखिए हमने यहाँ पर ये सीधी पट्टी रखकर सिलाई लगा ली है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऊपर रखा है, थोड़ा सा नीचे रखा है। ये हमें सीधी साइड ही रखनी है। ये देखिए जो सीधी साइड हमने रखा है ना इसको इस तरीके से रख के सिलाई लगा ली है। अब हमें यहाँ पर इसको पहले ऊपर से हम इसको थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर ये जो हमने यहाँ पर ये सिलाई लगाई है ना इसके अंदर नहीं हमें जाना है, बस हमें यहाँ पर इस तरीके से इसको रखना है और ये दबा देना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरीके से नीचे की साइड से भी हमें इसको पहले अंदर की साइड फोल्ड करना है यहाँ से, ये देखिए, और फिर इस तरीके से इसके ऊपर हम मशीन चला देंगे। तो ये इतनी पट्टी ना यहाँ पर हमारी बाहर की साइड आ जाएगी, जिससे क्या रहेगा, जब हम ये देखिए मैंने एक साइड इसको लगा दिया है, जब हम इसके ऊपर वेलक्रो लगाएंगे ना तो ये इस तरीके से बंद करने में ना इजी रहेगा, ऐसे कपड़ा एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ेगा। ये पट्टियाँ इसीलिए लगाई जाती है, नहीं तो आप इसके ऊपर भी डायरेक्ट वेलक्रो लगा सकते हैं, लेकिन ये पट्टियाँ ना ऊपर चढ़ेंगी तो वो फिर अच्छा नहीं दिखाई देता है, मतलब फिनिशिंग उसमें नहीं आती है। ये देखिए हमने यहाँ पर ये दोनों पट्टियाँ तैयार कर ली हैं इसके ऊपर। अब हमें लेनी है वेलक्रो, इस तरीके से हमें इसको लंबाई में कट कर लेना है। ये देखिए इसको मैंने मतलब हाफ कट कर लिया है। अब ये एक पीस तो हमें यहाँ पर ये देखिए सीधी साइड है, एक पीस हमें सीधी साइड लगाना है और एक जो उसका वेलक्रो का जो दूसरा पीस है ना वो हमें इस तरीके से अंदर की साइड लगाना है। तो ये कुछ इस तरीके से आएगा। तो चलिए वेलक्रो लगा देते हैं। ये देखिए हमने इसमें यहाँ पर वेलक्रो लगा लिया है और अब इसको पहनाना और निकालना बहुत इजी हो जाएगा और इसकी फिटिंग भी बिल्कुल एकदम परफेक्ट आएगी। ये देखिए जो मतलब फ्रंट साइड से ये जैसा है बैक साइड से भी बिल्कुल वैसा ही है। तो सूट हमारा यहाँ पर बन गया है। सलवार बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये फैब्रिक ले लिया है येलो कलर का। तो इसमें जो हम सलवार बना रहे हैं इसकी लंबाई मैंने जो ली है ना यहाँ पर, सलवार की लंबाई मैंने साढ़े छः इंच ली है और इस कपड़े की जो चौड़ाई है, जो हम इसे प्लेट डालेंगे, वो मैंने दस इंच ली है। अब इसको सिंपली हमें यहाँ पर फोल्ड करना है। ये वैसे मुझे एक एक ही कट करना पड़ेगा क्योंकि ये कपड़ा थोड़ा सा ना फिसल रहा है। ये देखिए, इसको हमें यहाँ पर इस तरीके से रखना है। ये सिल्क फैब्रिक है, वेलवेट से मैंने सलवार नहीं बना रही हूँ यहाँ पर क्योंकि वेलवेट थोड़ा सा हैवी होता है और जब उसमें प्लेट्स डल जाएंगे ना तो थोड़ा सा वो प्रॉब्लम करेगा, इसलिए मैं वेलवेट से नहीं बना रही हूँ क्योंकि मेरी मशीन थोड़ा सा वेलवेट के ऊपर ज़्यादा चलती नहीं है। मतलब चलती तो है लेकिन अगर थोड़ा सा भी हैवी हो जाता है ना, प्लेट डल जाती है तो बहुत मतलब बहुत मुश्किल होती है उसको फिर सही करने में मुझे। ये देखिए, जिधर की साइड से ये यहाँ से हमने फोल्ड किया है इस तरीके से, इधर की साइड हमें मार्क नहीं करना है, मार्क हमें इधर की साइड करना है जहाँ पर ये खुला हुआ है। ये यहाँ पर हम इंची टेप रखेंगे साइड में और यहाँ पर हम पौने तीन इंच पर मार्क करेंगे। ये देखिए, पौने तीन इंच पर हमने मार्क किया आसन का और यहाँ पर नीचे की साइड बस ये यहाँ पर हमें आसन का मार्क करना है, बाकी हमें उसमें और कुछ ऐसा करना नहीं है। यहाँ पर ऊपर की साइड से तो इसको पहले मैं यहाँ पर इस तरीके से रखूंगी और इसमें ना बस हमें यहाँ पर जस्ट ऐसे ही नॉर्मली, ये देखिए ऊपर की साइड आप इसमें हाफ इंच का मार्क कर लें। ये देखिए हाफ इंच का लगा लें, हाफ इंच से ज़्यादा ना लगाएं क्योंकि बस इसमें तो हमें यहाँ पर इस तरीके से आसन का मार्क करना है और नीचे की साइड हमें इसमें बस नॉर्मली ऐसे इसको सीधा लेकर आना है क्योंकि जो हम ये सलवार बनाएंगे ये हम नीचे की साइड से प्लेट वाली बनाएंगे और ऊपर की साइड से भी। इसको बस हमें ऐसे ही नॉर्मल कट कर देना है। सेम ऐसे ही हम जो ये दूसरा पाइचा है ये भी कट कर लेंगे। ये देखिए दोनों पाइचे कट करने के बाद अब हम इसको यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे। इसमें हम कोई भी अस्तर नहीं लगा रहे हैं, इसको हम ऐसे ही नॉर्मल बना रहे हैं। जो सीधी साइड है वो हमें यहाँ पर इस तरीके से बीच में रखनी है, इसका सीधे साइड भी और इसका भी। उल्टी साइड से हम यहाँ पर इसको इस तरीके से रखेंगे और जो यहाँ पर ही हमने ऊपर आसन का निशान लगाया है ना ये वाला साइड, इसको हम दोनों को यहाँ पर इस तरीके से मिलाएंगे और इसमें यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। बस हमें आसन में सिलाई लगानी है दोनों साइड। तो चलिए सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए, ये जो हमने यहाँ पर सिलाई लगाई है ना, इसको ना हमें शायद इसमें सही से दिखाई दे रहा हो, इसको ना हमें यहाँ पर इतनी दूर से लगाना है हाफ इंच से। और इसको जो हमने यहाँ पर ये कटिंग की है ना, ऐसे ही इसको हाफ इंच ऊपर तक लगाना है, बस इसको पूरा नीचे नहीं लगाना है। इसके लिए क्योंकि हमें क्या करना है ना, अभी हम इसको यहाँ पर इस तरीके से सिलाई लगाएंगे।
क्योंकि जो radha rani का सलवार है ना, इसमें हम यहाँ पर पीछे की साइड टिच बटन लगाएंगे। इसको आप यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड कर दें या सिंगल फोल्ड कर लें, वो आपकी चॉइस है आप इसको कैसे फोल्ड करना चाहते हैं। लेकिन अब हमें यहाँ पर इसको ऐसे ही करना है। नीचे की साइड से शुरुआत करेंगे हम। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर मशीन रखेंगे और इसको ऐसे सिलाई लगाते हुए जाएंगे। ये देखिए पूरे में सिलाई लगा देंगे, फिर ऐसे ही हम इधर की साइड भी और ये दोनों साइड भी। तो चलिए पहले हम ये सिलाई, ये देखिए ये सिलाई जो हमने यहाँ पर ये आसन जोड़े हैं ना उसके नीचे है जहाँ पर ये हमने कटिंग की है, क्योंकि यहाँ पर इनके साइड में हमें हुक लगाने हैं या टिच बटन जो भी आप लगाना चाहें। ये देखिए ये हमने यहाँ पर इसमें सिलाई लगा ली है दोनों साइड। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक साइड से जो मैंने आसन में जो इस तरीके से सिलाई लगाई थी ना हमने, ये इस तरीके से इधर और इसी तरीके से इधर, एक साइड से मैंने यहाँ पर आसन को खोल लिया है, क्योंकि मेरा थोड़ा सा मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो गया था कि हम इसको radha rani को कैसे पहनाएंगे। तो अब हमें ना सिर्फ एक ही साइड से इसको आसन को जोड़ना है और पीछे की साइड से हमें इसको ओपन रखना है। हमें इसमें बस जस्ट अब कुछ नहीं करना है। आप चाहें तो बड़ी सिलाई करके इसमें बड़ी सिलाई लगाकर धागे को ऐसे खींच सकते हैं, या आप चाहें तो इस तरीके से ना यहाँ पर छोटी छोटी सी प्लेट्स डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से, नहीं तो आप बड़ी सिलाई लगाइए और धागे को खींच दीजिए। दोनों साइड हमें ऐसे ही करना है, ऊपर की साइड भी और नीचे की साइड भी, और पूरे में ऐसे ही करना है हमें। तो चलिए यहाँ पर दोनों साइड, ऊपर की साइड भी और नीचे की साइड भी बड़ी सिलाई लगाकर हम धागे को खींच देते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर पूरे में बड़ी सिलाई लगा ली है। अब ना बस हमें यहाँ पर इस तरीके से ना धागे को खींचना है और ये ना इसमें ऑटोमेटिकली यहाँ पर प्लेट्स आ जाएंगी। सेम ऐसे ही हम इधर की साइड से भी धागे को खींचेंगे। ये देखिए ये ऊपर की साइड से हो गया। अब ये यहाँ पर हमें जो नीचे की साइड वाला धागा रहता है ना, पीछे की साइड वाला, उल्टी साइड में जो धागा रहता है, उसको हमें ऐसे खींचना है। ये देखिए जो हमारा पीछे की साइड का धागा रहता है उसको अगर हम खींचेंगे तो ये ईजिली खींच जाता है। ये देखिए नीचे का पाँच आ गए और ये ऊपर से आ गया। ये भी हम सेम ऐसे ही कर लेंगे। ये देखिए हमने इसमें तीनों साइड से धागे खींच लिए हैं, ये इस तरीके से आ गया है। अब जो हमें यहाँ पर कमर का नाप रखना है वो रखना है हमें साढ़े सात इंच। ये देखिए पूरा साढ़े सात इंच हमें ये कमर का नाप रखना है, क्योंकि जो radha rani की जो कमर है वो यहाँ पर जो हम लहंगे का नाप भी रखते हैं वो साढ़े सात इंच रखते हैं। या आप अगर, क्योंकि ये हो जाता है कि जो विग्रह रहते हैं कई बार कम ज़्यादा हो जाता है, आप उनकी एक बार कमर का नाप इस तरीके से नाप लें, जो भी आएगा सात इंच साढ़े सात इंच अगर आप इस तरीके से नापेंगे तो आप बस उससे ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेकर इसको रख लें। अब ये देखिए सेम फैब्रिक से मैंने ये एक पट्टी कट कर ली है। ये सीधा रखना है, ये भी जो सीधा है अंदर की साइड रखना है। इसको हमें यहाँ पर इस तरीके से इसके ऊपर रखकर सिलाई लगा देनी है। चलिए पहले हम थोड़ा सा हमें इस साइड रखना है इस कपड़े को, ये देखिए थोड़ा सा हमें इधर की साइड भी इसको एक्स्ट्रा लेकर चलना है। ये देखिए हमने इसमें कपड़ा लगा लिया है, इसको हमने इस तरीके से रखकर सिला है और ये देखिए ये अब इस तरीके से आ जाएगा। पाइचे में भी सेम हमने ऐसे ही रखा है और जो हमने पाइचे की जो लंबाई ली है ना वो हमने तीन इंच ली है। ये देखिए, ये देखिए पाइचे की लंबाई तीन इंच है। एक्स्ट्रा थोड़ा सा कपड़ा हमने इधर रखा है, एक्स्ट्रा इधर रखा है। अब इसको हमें यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से अंदर की साइड यहाँ से फोल्ड करेंगे साइड से, और इसको हम यहाँ पर एक बार इस तरीके से मोड़ेंगे और एक बार हम इसको यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए ये इस तरीके से ना बेल्ट की तरह आ जाएगा। सेम ऐसे ही हमें नीचे भी करना है। पहले हम ये यहाँ से बंद करेंगे, एक बार इस तरीके से फोल्ड करेंगे और एक बार हम इसको इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर दोनों पाइचे में और ऊपर की साइड हमें सेम ऐसे ही रखकर सिलाई लगानी है। तो चलिए सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर ये ऊपर की साइड से सेट कर लिया है। नीचे की साइड मैंने सिलाई लगाने के बाद में इसके ऊपर यहाँ पर मैंने एक ये बारीक सी ग्रीन कलर की लेस लगा दी है और ये देखिए अब ये यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा। अभी हमें इसमें क्या करना है, ये देखिए ये होते हैं टिच बटन, ये हमें यहाँ पर लेने हैं और एक यहाँ पर नीचे, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। यहाँ पर हम बाद में लगाएंगे, यहाँ का मैं आपको बाद में बताऊंगी कैसे लगाना है। अभी पहले हम ये तीन यहाँ के टिच बटन लगा लेंगे और ऊपर की साइड यहाँ पर हम वेलक्रो लगा देंगे, इतनी लेंथ में, इतनी लंबाई में वेलक्रो लगा देंगे। या आप टिच बटन सेम लगा सकते हो, कोई ऐसा इशू है नहीं, लेकिन मुझे थोड़ा वेलक्रो लगाना ईजी लगता है तो इसलिए मैं ईजी वेलक्रो लगा देती हूँ। तो चलिए पहले हम यहाँ पर तीनों साइड तीनों तीन टिच बटन लगा लेते हैं, ऊपर की साइड वेलक्रो लगा देते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर सलवार रेडी कर लिया है, इसके ऊपर आयरन भी कर लिया है। और ये देखिए ये यहाँ पर ना हमें इसमें टिच बटन नहीं लगाना है क्योंकि मुझे बाद में याद आया कि radha rani के पैरों के बीच में गैप नहीं होता है, नीचे की साइड बहुत थोड़ा सा इतना गैप होता है। उसके लिए बस हमने इसमें यहाँ पर ये देखिए ये दो टिच बटन लगाए हैं जो हम वहाँ पर नीचे की साइड बंद कर देंगे और ऊपर की साइड से ये पूरा इसी तरीके से ओपन रहेगा जैसे radha rani का लहंगा रहता है। ये देखिए, ताकि इसको पहनाने में कोई भी दिक्कत ना हो। आयरन हमने कर दी है, आयरन करने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके से आ रहा है। और ये देखिए ये है radha rani का सूट। तो जो उनकी ये पूरी ड्रेस है, सूट है, सलवार है, ये हमने रेडी कर लिया है। दुपट्टे की लंबाई बीस इंच लेनी है और दुपट्टे की चौड़ाई हमें नौ इंच लेनी है। बाकी आप उसमें लेस वगैरह अपनी मर्जी से लगा सकते हैं और दुपट्टे की लंबाई चौड़ाई भी आप अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो अपनी radha rani के लिए ज़रूर बनाइएगा। साथ में वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा मेरी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। And thank you for watching. Radhe Radhe.